मैं जनार्दन मुन, पूर्व पार्षद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष के नाते माननीय सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश को अपील करता हूँ। अभी अभी राम मंदिर निर्माण का कार्य अयोध्या में शुरू हुआ है, ऐसी खबर अखबार में पढ़ने को मिली, जिसमें खुदाई के दौरान कुछ अवशेष मिले हैं पुरातन काल के। जो पुरातन काल के अवशेष मिले वो किस सदी के हैं, किस काल के हैं, ये जाहिर करने का, इसका जांच करने का अधिकार देश के पुरातत्व विभाग को है। लेकिन खबर में ये पढ़ने में आया कि उस उत्खनन में, उस खुदाई में जो अवशेष मिले वो शिवलिंग है, अमुक है, तमुक है, लेकिन ये जाहिर किया है ट्रस्ट के एक महामंत्री चंपत राय ने। वास्तव में जो भी चीज़ खुदाई के अंदर मिलती है, जो अवशेष मिलते हैं, उसकी जांच करने का अधिकार सिर्फ या सिर्फ पुरातत्व विभाग को है। इसलिए ये हमारी मांग है, जो भी चीज़ खुदाई में मिली है राम मंदिर निर्माण के कार्य में, उस अवशेष का जांच भारत के पुरातत्व विभाग ने करना चाहिए और उसके बाद ही आगे का काम चालू करना चाहिए। अभी कुछ दिन पहले हमने आदरणीय मुख्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट महोदय को एक अपील की है, एक आवेदन किया है कि जब तक उस खुदाई में मिले अवशेष का निरीक्षण, जांच पुरातत्व विभाग नहीं करती, तब तक वो निर्माण का बांधकाम बंद किया जाए, स्थगनादेश दिया जाए, स्थगिति दिया जाए। ये मांग हमने निवेदन के जरिए की है। अभी तो हमने निवेदन भेजा है, अगर आठ दस दिन में उसका जवाब कुछ आता नहीं तो हो सकता है कि सभी भारत के नागरिक से संपर्क कराकर हम अभी जल्दी ही जनहित याचिका भी हम दायर करने वाले हैं। हमारी उम्मीद है कि इस आवेदन को माननीय सुप्रीम कोर्ट जनहित याचिका में कन्वर्ट करे और जनता को न्याय दे, यही हमारी प्रमुख मांग है। जय हिंद।